ये फैसला क्यों नहीं किया गया।
ठीक है रिफत, रिफत शुक्रिया, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और इस बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें, बड़ी खबर अयोध्या से मिल रही है। अयोध्या में ram mandir के भूमि पूजन के एक साल पूरा होने के मौके पर एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है और इस खास मौके के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अयोध्या पहुंच गए हैं, जबकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअल कार्यक्रम से जुड़ेंगे। आज का दिन अयोध्या के लिए ऐतिहासिक दिन है और आज के दिन ही पिछले साल पीएम मोदी ने ram mandir के निर्माण के लिए अयोध्या में भूमि पूजन किया था। भूमि पूजन के एक साल पूरे होने के मौके पर पूजा का कार्यक्रम भी रखा गया है, जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी ले रहे हैं हिस्सा। और दोपहर करीब एक बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअल कार्यक्रम से जुड़ेंगे और इस मौके पर छोटे-छोटे सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होंगे। इस खास मौके पर सौ से ज्यादा लोगों को पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना का लाभ भी दिया जाएगा। तो सीएम योगी आदित्यनाथ पहुंच चुके हैं और आपको बता दें पिछले साल ही राम मंदिर निर्माण की औपचारिक तौर पर आधारशिला प्रधानमंत्री की तरफ से रखी गई थी, भूमि पूजन हुआ था और आज इसको एक साल पूरा हो रहा है। तकरीबन एक बजे वर्चुअल संवाद करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस मौके पर।
राम जन्मभूमि के पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास जी महाराज मौजूद हैं। महाराज जी, किस तरह से तैयारी है? आप लगातार पूजा करते हैं, एक साल पूरा होने भी पूजा करते हैं, किस तरह पूजा चलेगी कल?
पूजा बड़े ही शांतिपूर्वक और बहुत ही विस्तृत और सुचारू रूप से चल रहा है। आज जो भी कार्यक्रम यहाँ है वो सब इस प्रकार से है कि योगी आदित्यनाथ जी आज मुख्यमंत्री जी आएंगे और मुख्यमंत्री जी जा कर के रामलला का दर्शन करेंगे। दर्शन करने के बाद वो कुछ और कार्यक्रम उनका है वो करेंगे। तो रामलला का दर्शन करेंगे तो उनका जो उचित सम्मान होता है वो सम्मान किया जाएगा।
पूजा पाठ के अलावा वो निरीक्षण भी करेंगे राम जन्मभूमि स्थल का।
राम जन्म का निरीक्षण करेंगे। पाँच अगस्त को जो प्रधानमंत्री जी भीम भूमि पूजन और शिला पूजन किए थे उस स्थल को भी देखेंगे और उस स्थल पर भी कार्यक्रम हो रहा है और उस कार्यक्रम में भी सम्मिलित होंगे।
और इस बीच आपको बता दें सीएम योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट किया है। ट्वीट करते हुए लिखा है, प्रभु श्री राम की पावन जन्मभूमि अयोध्या में भारत की सकल आस्था के केंद्र बिंदु और सभी के आराध्य प्रभु श्री राम के भव्य मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन की पहली वर्षगांठ की सभी को बधाई। तो ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से ट्वीट किया गया। और सीधे सी, इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी अजीत सिंह अयोध्या से सीधे लाइव जुड़ रहे हैं। न्यूज रूम से हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी अमिताभ सिन्हा जी भी लगातार बने हुए हैं। लेकिन सबसे पहले अजीत आपके पास आते हुए, मुख्यमंत्री वहां पहुंच चुके हैं, अभी क्या क्या कार्यक्रम क्या देख पा रहे हैं आप?
देखिए, बिल्कुल गायत्री, मुख्यमंत्री का कार्यक्रम बारह बजकर पंद्रह मिनट पर था, लेकिन वो 45 मिनट बिफोर आ गए और पौने साढ़े ग्यारह पर ही अयोध्या पहुंच गए और सीधे राम जन्मभूमि परिसर गए, जहां उन्होंने पहले रामलला के दर्शन किए, भूमि पूजन अर्चना की, छप्पन भोग लगा और उसके बाद राम जन्मभूमि स्थल है जो जहां पर मंदिर निर्माण हो रहा है, लगभग 110 एकड़ के आसपास की जो जमीन है उसका उन्होंने निरीक्षण किया। जो सचिव हैं राम जन्मभूमि ट्रस्ट तीर्थ के चंपत राय वो उनके साथ मौजूद हैं, अयोध्या के जिलाधिकारी जो ट्रस्ट के मेंबर हैं अनुज झा वो मौजूद हैं, अनिल मिश्रा, बिमलेंद्र मोहन मिश्रा, इसके अलावा जो अयोध्या के विधायक हैं वेद प्रकाश गुप्ता, महापौर ऋषिकेश उपाध्याय, सभी लोग मौजूद हैं। और जो अधिकारी हैं जो राम मंदिर का निर्माण कर रहे हैं, पच्चीस लेयर चुकी अब तक वो बना चुके हैं, उन सबको लेकर मुख्यमंत्री उनसे पूछताछ कर रहे हैं, उनसे निरीक्षण कर रहे हैं, ये जान समझ रहे हैं कि आखिर कितना काम हुआ और कैसे आगे बढ़ेगा, क्योंकि दिसंबर 2023 की तारीख मुकर्रर की गई है ट्रस्ट की तरफ से कि गर्भगृह बनकर तैयार हो जाएगा, प्रथम तल बनकर तैयार हो जाएगा और भगवान रामलला अब विराजमान अपने गर्भगृह में पहुंच जाएंगे और दर्शनार्थियों के लिए बाकायदा दर्शन खोल दिया जाएगा।
जी।
साथ ही व्यू पॉइंट की जो व्यू पॉइंट की रचना की जा रही है उसको देख रहे हैं मुख्यमंत्री, उसी व्यू पॉइंट से जहां पर व्यू पॉइंट बनाया जा रहा है ट्रस्ट की तरफ से भक्तों के लिए कि वो आएंगे तो उन्हें इंतजार नहीं करना होगा कि किस तरह राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, तो वो वहां उसी व्यू पॉइंट से मुख्यमंत्री भी पूरे इलाके का निरीक्षण करें और उसके बाद सीधे वो बापदेव घाट जाएंगे जहां पर अन्य।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है, ठीक है अजीत, अजीत लौटेंगे लौटेंगे आपके पास। इस बीच बता दें कि अयोध्या में 2023 से श्रद्धालु रामलला के दर्शन कर सकते हैं, ये जानकारी अजीत हमें दे रहे हैं। और इस सबके बीच आपको बता दें न्यूज 18 के अमिताभ सिन्हा की रिपोर्ट है कि 2023 के अंत तक मंदिर बनकर तैयार हो या ना हो, लेकिन गर्भगृह तैयार हो जाएगा, जिसके बाद वहां रामलला विराजमान हो जाएंगे और उनके दर्शन के लिए श्रद्धालुओं को इजाजत मिल जाएगी। माना जा रहा है कि 2025 तक भव्य राम मंदिर बन जाएगा, जिस पर करीब 1000 करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। बताया गया कि राम मंदिर परिसर में म्यूजियम, रिसर्च सेंटर और गेस्ट हाउस समेत कई सुविधाएं होंगी। कोशिश यह भी है कि मंदिर को इस तरीके से तैयार किया जाए कि रामनवमी के दिन सूरज की रोशनी रामलला पर सीधी पड़े। तो 2023 से रामलला के दर्शन, इस तरह का लक्ष्य रखा गया है और लगातार निर्माण कार्य बड़ी तेजी के साथ। न्यूज रूम से हमारे वरिष्ठ सहयोगी अमिताभ सिन्हा लगातार बने हुए हैं। अमिताभ जी, ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है भगवान राम के भक्तों के लिए।
देखिए, पूरा एक साल हो गया और जो जो भी श्रद्धालु थे और जो भी रा, राम जन्मभूमि के को राम मंदिर बनने का इंतजार कर रहे थे, उन्हें लग रहा होगा कि इस पूरे एक साल में क्या हुआ। इसकी इसके लिए जो न्यास है राम जन्मभूमि न्यास, उसके उच्च पदस्थ सूत्रों ने बताया है कि पिछले एक साल में सबसे मुश्किल काम था उस जगह की मिट्टी को भरना और वहां उसकी नींव तैयार करना। 12 मीटर खुदाई करनी पड़ी है तब जाकर नींव वहां पर 12 से 14 लेयर की नींव वहां पर तैयार हुई है। उसके बाद अब जाकर सितंबर तक ये नींव रखने का काम, उस जमीन को भरने का, क्योंकि मिट्टी वहां की काफ़ी काफ़ी अनस्टेबल मिट्टी थी जो कि जड़ नहीं पकड़ रही थी। तो मुझे लगता है सितंबर तक, सितंबर इस साल सितंबर तक उसे पूरी तरह से लेयर जमीन को समतल करके उस पर लेयर सारे बिठा दिए जाएंगे। इसके बाद प्लिंथ और ऊपर मंदिर बनाने का काम शुरू हो जाएगा। और इसीलिए ये ये न्यास ने ये वादा कर दिया है कि दिसंबर 2023 के अंत तक श्रद्धालु, देश भर के श्रद्धालु गर्भगृह में रामलला के दर्शन कर लेंगे और रामलला का दर्शन ऐसा होगा जो उनके बाल रूप में होगा गर्भगृह में, और जो दो तीन चार माले बनेंगे उस मंदिर के, उसमें पहले पे राम का दरबार होगा जिसमें राम और माता सीता विराजमान होंगे। तो ऐसे ही कहीं हनुमान को जगह मिलेगी। तो कुल मिलाकर यह है कि एक साल की मेहनत के बाद अब नींव तैयार हो गई है, अब काम तेजी से शुरू होगा सितंबर से, और जनता जो भी श्रद्धालु हैं, जो भी राम भक्त हैं, कम से कम 2023 के अंत से रामलला के दर्शन का, का आनंद भी ले सकेंगे, पूजा भी कर सकेंगे और वहां आने की शुरुआत भी हो जाएगी श्रद्धालुओं की।
जी जी अमिताभ जी लौट रहे हैं आपके पास और इस बीच अपने दर्शकों को यह भी बता दें कि राम मंदिर।